हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। स्वागत करती हूँ आप सभी का मैं अपने YouTube channel study with Deepa Saini में। आज की इस वीडियो में गाइस हम करने जा रहे हैं कुछ क्वेश्चंस जो आपके आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए बेस्ट रहेंगे। तो क्वेश्चंस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना, क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, ध्यान से कीजिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है, निम्न में से सौर परिवारों के पिंडों के बढ़ते घनत्व के अनुसार कौन सा सही क्रम में है। तो आपको पहले बताना है बढ़ते क्रम, यानी सबसे पहला कम घनत्व, फिर उसके बाद सेकंड नंबर पर कौन सा है, थर्ड पर कौन सा है एंड फोर्थ पे कौन सा। और आप सबको पता है हमारी जो अर्थ है पृथ्वी का सबसे ज़्यादा घनत्व है सभी में, तो ये तो दो ऑप्शन पहले ही गलत हो जाएंगे। इन दोनों में देख लेते हैं। तो भाई अगर हम बात करें बृहस्पति, बृहस्पति का मंगल और बुध से कम घनत्व है, तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी यानी बृहस्पति। तो पहले बृहस्पति आएगा, फिर मंगल आएगा, फिर बुध आएगा और फिर हमारी पृथ्वी आएगी। ठीक है, और पृथ्वी का अगर हम बात करें, पृथ्वी का जो औसत घनत्व है पाँच पॉइंट पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। ये क्वेश्चन एग्जाम में हद से ज़्यादा बार रिपीट हुआ है। Pgt ले लो, टीजीटी ले लो या नेट ले लो। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्न में से सौर परिवार का दूसरा सबसे बड़ा पिंड कौन सा है? तो यहाँ पर एक चीज़ आप नोटिस कीजिएगा, यहाँ पर पिंड पूछा है ना कि ग्रह पूछा है। ठीक है, अगर यहाँ पर ग्रह पूछता तब शायद आपका आंसर होता शनि, बट यहाँ पर पिंड पूछा है तो पहला तो सूर्य ही सबसे बड़ा पिंड है, तो दूसरे नंबर पर कौन सा है? बृहस्पति। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा बृहस्पति, जुपिटर। और दूसरी बात करें, अगर यहाँ पर ग्रह होता तो सबसे बड़ा ग्रह हम आप सबको पता है बृहस्पति है, सेकंड नंबर पर शनि आता है, थर्ड नंबर पर यूरेनस आता है, है ना, आकार के हिसाब से, साइज के हिसाब से। बट यहाँ पर दूसरा बड़ा पिंड पूछा और सूर्य को भी एक पिंड की संज्ञा दी जाती है, तो राइट आंसर हमारा बृहस्पति होगा। Okay, got it. Next आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, जीपीएस में कितने उपग्रहों का प्रयोग किया जाता है? तो जीपीएस में अगर हम बात करें गाइस, तो जीपीएस में आपकी जो सैटेलाइट्स का यूज़ होता है 24। ये क्वेश्चंस आपका DSSSB में पूछा गया था। DSSSB में Pgt लेवल पर ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जीपीएस में कितने सैटेलाइट का उपयोग होता है, तो राइट आंसर is 24। Next आता है चुंबकीय तूफान क्या है? खगोलीय पिंडों के चुंबकीय क्षेत्रों में गड़बड़ी, चुंबकीय ध्रुवों की शक्ति में परिवर्तन, ऐसा कुछ नहीं होता। उत्तर और ध्रुवी दक्षिण ध्रुवों का परिवर्तन ये भी नहीं, और उच्च चुंबकीय धाराओं के कारण महासागरों में उत्पन्न तूफान ये भी नहीं। जब आपके जो खगोलीय पिंड हैं, जो कि खगोलीय पिंड कौन से, जो आपकी ग्रह है, उपग्रह है, सूर्य है, इन इनका जो मैग्नेटिक एरिया होता है ना, चुंबकीय क्षेत्र होता है, उनमें जब गड़बड़ी पैदा हो जाती है तो उसे कहा जाता है चुंबकीय तूफान। तो याद रखना इसको। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या पृथ्वी के घूर्णन की धुरी में झुकाव पृथ्वी की सतह पर विकिरण की मात्रा को प्रभावित करता है?
तो गाइस यहाँ पर अगर हम बात करें ना तो एक चीज़ आप ध्यान देखो, ये है हमारी पृथ्वी और ये थोड़ा सा झुकी हुई है। अभी मैंने बिल्कुल सीधी बनाई है ना, अब ये हमारी पृथ्वी थोड़ा सा साढ़े तेईस डिग्री के एंगल पर झुकी हुई है। कितना? साढ़े तेईस डिग्री के एंगल पर हमारी पृथ्वी भाई झुकी हुई है अपने अक्ष पर, अपनी धुरी पर साढ़े तेईस डिग्री के एंगल पर। तो ये इतना झुकी हुई है और ये है हमारा सूर्य, ठीक है। अब अगर हम बात करें, अब पृथ्वी झुकी हुई है तो यानी ये वाला जो पार्ट है ये ज़्यादा सूर्य प्राप्त करेगा ना, यानी सूर्य की किरणें ज़्यादा लगेगी ना इस वाले पार्ट पर, क्योंकि ये थोड़ा झुकाव की वजह से। और अगर ये पृथ्वी हमारी सीधी होती तो ये वाला पार्ट प्राप्त करेगा, ठीक है। अब ये वाला कर रहा है तो इससे क्या कहीं ना कहीं आपका जो विकिरण की मात्रा है वो प्रभावित हो रही है। विकिरण किसे कहते हैं? सौर विकिरण, सूर्य से आने प्राप्त होने वाली जो ऊष्मा है उसी को ही विकिरण कहते हैं, ठीक है। तो इसको ये प्रभावित करता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हाँ। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, किस ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है? तो भाई आप देखो मंगल के तो दो हैं, ठीक है, मंगल के तो दो हैं, फोबोस और डिमोस। अरुण के तो बहुत ही ज़्यादा हैं, वरुण के भी बहुत ही ज़्यादा, बस जो शुक्र प्लैनेट है वीनस, इसका कोई भी सैटेलाइट नहीं है, ठीक है। तो वीनस का कोई भी सैटेलाइट नहीं है, मंगल के दो हैं, फोबोस और डिमोस, अरुण और वरुण के भी काफ़ी ज़्यादा है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवन, फिलामेंट शब्द का प्रयोग किया गया है। ये जो फिलामेंट शब्द है ना, इसका यूज़ बताना है आपको, तो बताइए किस हाइपोथेसिस में इसका यूज़ हुआ था? ग्रहाणु परिकल्पना में, ज्वारीय परिकल्पना में, सुपरनोवा परिकल्पना में या अंतरा तारकीय धूल परिकल्पना में? तो देखो ये जो फिलामेंट वर्ड यूज़ हुआ था ना, ये ज्वारीय परिकल्पना में हुआ था। ज्वारीय परिकल्पना के अंतर्गत इस शब्द का यूज़ हुआ था। और ये जो आपकी हाइपोथेसिस दी थी वो ब्रिटिश के विद्वान थे सर जेम्स जीन्स। क्या नाम था, मैं लिख देती हूँ, सर जेम्स और जीन्स। सर जेम्स और जीन्स महोदय ने ये दी थी ज्वारीय परिकल्पना 1919 में, और इसी में सबसे पहले फिलामेंट शब्द का यूज़ हुआ था। तो सर जेम्स जीन्स की ज्वारीय परिकल्पना में फिलामेंट वर्ड का यूज़ किया गया था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एट, तारों की निस निस्त्रित गैस और धूल के राशि के पिंड को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर फिलामेंट, नेब्यूला, ग्रहाणु, द्वैतारक। तो जो तारों से जो भी गैसें निकलती हैं या जो भी धूल है उसका जो पिंड बन जाता है उसको कहते हैं नेब्यूला। क्या कहते हैं? नेब्यूला। तो इसको नेब्यूला को आप निहारिका वर्ड आप अच्छी तरह समझते हो, तो नेब्यूला निहारिका को ही इंग्लिश में नेब्यूला कहते हैं, ठीक है। तो निहारिका कह, कह लो या नेब्यूला कह लो। तो तारों से निकली हुई गैस और धूल की राशि के पिंड को निहारिका कहते हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, कहाँ वर्ष की लंबाई सबसे अधिक है? तो आपको बताना कौन से आपके प्लेनेट पे वर्ष की जो लंबाई है यानी साल सबसे ज़्यादा लंबा होता है। तो भाई जो सूर्य से सबसे ज़्यादा दूर होगा उसी की लंबाई सबसे अधिक होगी, है ना। तो बुध, बुध तो भाई सूर्य के बिल्कुल नज़दीक है, ये तो बिल्कुल रॉन्ग है। बृहस्पति भी काफ़ी नज़दीक है, हमारी पृथ्वी का तो तीन सौ पैंसठ दिन की होती है। बट यहाँ पर बात करें प्लूटो, प्लूटो अब आपका एक ड्वार्फ प्लेनेट है, एक बोना ग्रह है। बट यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो जो प्लूटो है, जो प्लूटो है ना, प्लूटो सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर स्थित था कभी जब ये प्लेनेट था, तो इसीलिए जितना ज़्यादा दूरी पर सूर्य के स्थित होगा उतना ही सूर्य के चारों ओर एक चक्कर उतने ही ज़्यादा दिनों में कंप्लीट करेगा, और इसी कहते हैं सूर्य का, इसका प्लेनेट का परिक्रमण काल। तो जो प्लूटो है वो सबसे ज़्यादा दिनों में सूर्य का एक चक्कर कंप्लीट करता है, तो इसलिए यहाँ साल की लंबाई भी सबसे अधिक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टेन, सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह बताना है आपको, शुक्र, बुध, बृहस्पति, मंगल। तो भाई सबको पता है सूर्य के सबसे नज़दीक है बुध, बट सबसे गर्म नहीं है। क्वेश्चन जी यही आता है कि सूर्य के सबसे नज़दीक बुध है, ठीक है, सूर्य के सबसे नज़दीक कौन सा ग्रह है? और दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि भाई सूर्य के सबसे नज़दीक स्थित ना होने की वजह से भी सबसे अधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर रहेगा शुक्र। अगर आपसे गर्म पूछेगा तो होटेस्ट जो प्लेनेट है वो शुक्र है, बट अगर हम बात करें सबसे नज़दीक कौन है, नियरेस्ट कौन है सन के, तो वो बुध है। तो शुक्र की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा गर्म किस वजह से है भाई? सी ओ टू गैस की वजह से। सी ओ टू गैस एक ऐसी गैस है जो अपने अंदर टेम्परेचर को अब्जॉर्ब तो कर लेती है बट उसे बाहर निकलने नहीं देती, यानी जितना टेम्परेचर तापमान इस गैस के संपर्क में आता है वो सारा का सारा ये गैस अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेती है, जिससे टेम्परेचर इंक्रीज होता चला जाता है, ठीक है। तो सी ओ टू ज़्यादा है शुक्र ग्रह पर और इसी वजह से वहाँ पर आपका गर्मी भी ज़्यादा है, और बुध सूर्य के सबसे अधिक नज़दीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखोगे। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, खगोलविदों के अनुसार ब्रह्मांड में आकाश गंगाओं की लगभग कुल संख्या है। तो आकाश गंगाओं की लगभग कुल संख्या बतानी है आपको खगोलविदों के अनुसार। यहाँ पर अगर हम बात करें कितनी है भाई, सौ से दो सौ अरब, ढाई सौ से तीन सौ, तीन सौ से साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ से चार सौ। तो खगोलविदों के अनुसार जो ब्रह्मांड में आकाश गंगाएं हैं ना, उनकी लगभग जो संख्या डाली गई है वह सौ से दो सौ अरब मानी गई है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न कथनों का प्रशिक्षण कीजिए और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। सौर मंडल के ग्रहों की संरचना भिन्न भिन्न होती है। ग्रहों की संरचना सूर्य से दूरी से संबंधित प्रतीत होती है। सूर्य के समीपी ग्रह चट्टानों और धातुओं से निर्मित थे जो उच्च तापमान पर क्रिस्टलीकृत हो चुके हैं। बाह्यतम ग्रह तत्वों से बने थे जो उच्च तापमान पर ठोस संघनित में बदल चुके हैं। तो यहाँ पर हमें बताना है कि भाई कौन सा कथन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ये यूपी Pgt का क्वेश्चन है, ठीक है। यूपी में जो Pgt लेवल का होता है ना एग्जाम, तो यूपी Pgt में ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पर सौर मंडल के ग्रहों की संरचना बिल्कुल भिन्न भिन्न होती है, ये बिल्कुल ठीक है। आप सभी देख सकते हो सौर मंडल में आपका पृथ्वी है, मंगल है, बुध है, सब अपने अलग अलग है ना, शनि है, बृहस्पति है, सबकी संरचना अलग अलग है। कोई चट्टानों का बना है, कोई गैसों का बना है, कोई हल्का है, कोई भारी है, है ना, किसी का घनत्व तो कम है, किसी का अधिक है, किसी के सैटेलाइट है, किसी के नहीं है, तो सबकी संरचना अलग अलग है। तो पहला ऑप्शन तो बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड देखते हैं, ग्रहों की संरचना सूर्य से दूरी से संबंधित प्रतीत होती है, बिल्कुल करेक्ट भाई। जो ग्रह सूर्य के नज़दीक हैं वो आपके भारी है, कठोर है, सूर्य से दूर वाले गैसों से बने हैं, तो सूर्य से दूरी से संबंधित भी प्रतीत होती है इनकी संरचना। नेक्स्ट आता है, और सूर्य के नज़दीक वाले गर्म है, सूर्य से दूर वाले ठंडे हैं, सबसे मेजर पॉइंट जो। सूर्य के समीपी ग्रह चट्टानों और धातुओं से निर्मित थे। जो सूर्य के निकट वाले ग्रह भाई वो चट्टानों और धातुओं से बने हैं और उच्च तापमान पर क्रिस्टलीकृत हो चुके हैं। ये भी कथन बिल्कुल ठीक है। जो सूर्य के नज़दीक वाले सैटेलाइट है जैसे बुध है, शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, ये आपके चट्टानों और धातुओं से बने हुए हैं। आप, आप हम आप हमारी पृथ्वी को ही देख लो। और जब जब कभी ना कभी यहाँ पर हाई हाई टेम्परेचर था तब ये क्रिस्टलीकृत हुए थे, तो ये कथन भी ठीक है। नंबर फोर, बाह्यतम ग्रह तत्वों से बने थे जो उच्च तापमान पर ठोस संघनन में, ठोस संघनित में बदल चुके। देखो जो बाह्य ग्रह हैं ये कौन से हैं? बाह्य ग्रह हमारे बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, जिसे जुपिटर, आपका सैटर्न और यूरेनस और नेपच्यून के नाम से जाना जाता है। और ये चारों जो प्लैनेट है आपके ठोस नहीं है, गैसों से बने हैं। तो ये चौथा वाला कथन हमारा गलत हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। वन टू थ्री कथन बिल्कुल ठीक है। तो यूपी Pgt में भी अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है थर्टीन, पृथ्वी की सतह पर मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारकों की पहचान कीजिए। अब आपको बताना है ऐसे कौन से हमारी पृथ्वी की सतह पर कुछ फैक्टर्स हैं जो कि हमारे मौसम परिवर्तन को प्रभावित करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं पृथ्वी का घूर्णन। पृथ्वी के घूर्णन मौसम परिवर्तन से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। दिन और रात तो बनते हैं बट मौसम परिवर्तन वाली चीज़ नहीं होती, यानी सीजन्स हमारे नहीं बनते पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने से। जबकि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर जब घूमती है तो उसकी वजह से आपका मौसम परिवर्तन होता है, है ना। छः महीने आपकी सर्दी, फिर गर्मी, जब सूर्य आपका उत्तरायण होता है यानी सूर्य कर्क रेखा पर होता है तो उत्तरी गोलार्ध में गर्मी, दक्षिणी गोलार्ध में सर्दी, तो ये चीज़ प्रभावित होती है जब पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो ये पॉइंट तो करेक्ट है। नेक्स्ट, पृथ्वी का अपनी धुरी पर झुकाव, बिल्कुल करेक्ट। जो मैंने अभी भी आपको समझाया थोड़ी सी देर पहले कि साढ़े तेईस डिग्री के एंगल पर हमारी पृथ्वी ऐसे झुकी हुई है और जो पार्ट सूर्य के सबसे ज़्यादा नज़दीक होता है वहाँ पर ज़्यादा गर्मी होती है, ठीक है, बाकी वाले पार्ट में आपकी गर्मी कम होती है। तो ये चीज़ भी सीजन्स को प्रभावित करते हैं। सूर्य का घूर्णन नहीं भाई, सूर्य के घूर्णन का कोई लेना देना नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर बी और थ्री आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया ना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विश्व की लगभग 50% जनसंख्या किस अक्षांश के बीच केंद्रित है? तो आपको बताना है 50% पॉपुलेशन हमारी कहाँ पर रहती है, तो यानी 50% पॉपुलेशन रहती है तो काफ़ी सघन वाला एरिया लगा सकते हो आप। तो भाई पाँच डिग्री नॉर्थ से बीस डिग्री नॉर्थ की हम बात करें, ठीक है। उसके अलावा अगर हम देखें बीस डिग्री नॉर्थ से चालीस डिग्री नॉर्थ, चालीस से साठ और बीस डिग्री साउथ से चालीस डिग्री नॉर्थ के बीच। तो यहाँ पर देखो सबसे पहले पाँच डिग्री नॉर्थ से बीस डिग्री नॉर्थ, इस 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 एरिया के बीच इतनी ज़्यादा गर्मी होती है कि यहाँ पर लोग थोड़ा कम रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है क्योंकि सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर सारा साल लंबवत पड़ती है और इस वजह से गर्मी ज़्यादा होती है, तो इस एरिया में इसलिए पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं होती। अब ये देखिए चालीस डिग्री नॉर्थ से साठ डिग्री नॉर्थ, तो भाई यहाँ पर आपका कोल्ड वाला एरिया आ जाता है, बर्फ़ पड़ती है, तो इस एरिया में भी ज़्यादा लोग नहीं रहते।
बीस डिग्री साउथ से चालीस डिग्री नॉर्थ, तो यहाँ पर देखो बीस डिग्री साउथ और फिर जीरो डिग्री भी इसके अंदर आ गई भूमध्य रेखा और फिर चालीस डिग्री नॉर्थ। बट ये भूमध्य रेखा वाला जो एरिया है यहाँ पर लोग नहीं रहते, तो इसलिए ये ऑप्शन भी गलत है। ये ऑप्शन आपका सबसे करेक्ट है, बीस डिग्री नॉर्थ से चालीस डिग्री नॉर्थ। बीस डिग्री नॉर्थ से चालीस डिग्री नॉर्थ के बीच की बात करें ना, तो यहाँ पर कर्क रेखा के बीच, ठीक है, ये आपका कर्क रेखा से भी ऑप्शन में डाला जाता है कि भाई कर्क रेखा से चालीस डिग्री नॉर्थ, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा इसी के बीच में पड़ती है। तो यहाँ पर आपकी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि एक तो यहाँ पर प्लेन एरिया है और खेती बाड़ी भी की जा सकती है, ना तो ज़्यादा गर्मी है ना ज़्यादा सर्दी है, मौसम बढ़िया रहता है और मानसून वगैरह भी आता जाता है, वर्षा वगैरह भी ठीक हो जाती है, तो इसलिए यहाँ पर पॉपुलेशन है उसका ज़्यादा बसाव देखने को मिलता है बीस डिग्री नॉर्थ से चालीस डिग्री नॉर्थ। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारतीय सौर मिशन के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। सौर ऊर्जा से रिलेटेड है ये क्वेश्चन। भारत सौर ऊर्जा में तेजी से बढ़ रहा है, ये कथन तो ठीक है भाई, हाँ अब हम सौर ऊर्जा का काफ़ी हद तक काफ़ी मात्रा में यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, भारत देश के सभी हिस्सों में सौर ऊर्जा विस्तारित करने की योजना बना रहा है। ये चीज़ गलत है क्योंकि भारत, हमारे भारत देश के ना सभी हिस्सों में लग, जो सूर्य की किरणें वो एक बराबर प्राप्त नहीं होती। जैसे भाई जम्मू कश्मीर लगा लो आप, अरुणाचल प्रदेश लगा लो, आपका ये हिमाचल प्रदेश लगा लो, ठीक है, उत्तराखंड लगा लो, तो इनके कुछ हिस्से ऐसे हैं जहाँ पर सूर्य प्रॉपर, सूर्य की रोशनी या सूर्य जो तेज जो चाहिए ना चमक सूर्य की, वो नहीं पहुँच पाती। नेक्स्ट, दक्षिण पश्चिम भारत को अधिक धूप और सौर ऊर्जा मिलती है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो आपका दक्षिण पश्चिम भारत है उसको आपकी दक्षिण और पश्चिम वाला भारत उसको अधिक धूप और सौर ऊर्जा मिलती है, ये कथन बिल्कुल करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर सी रहेगा। भारत सौर ऊर्जा में तेजी से बढ़ रहा है और जो दक्षिण और पश्चिम वाले एरिया है वहाँ पर अधिक धूप भी मिलती है और सौर ऊर्जा भी मिलती है, तो इसी वजह से वहाँ पर आपकी काफ़ी मात्रा में सौर मिशन आगे बढ़ रहा है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यहाँ पर आपको मिलान करना है दिए गए कोड का यूज़ करके। चलो ये देखते हैं, ये आपके प्लेनेट है कुछ, इनसे रिलेटेड इनकी करेक्टरिस्टिक्स है, है ना। हरा ग्रह, छल्लेदार ग्रह, लाल ग्रह, प्रातः संध्या तारा। देखो ये तो मॉर्निंग और इवनिंग स्टार हर बार पूछा जाता है और इसका सीधा आंसर है शुक्र प्लेनेट, ठीक है, वीनस। हरा ग्रह कौन सा भाई? अरुण, मंगल, शनि, अरुण। अरुण और वरुण दोनों हरे ग्रह के नाम से जाने जाते हैं क्योंकि मीथेन गैस के बादल यहाँ पर देखने को मिलते हैं। छल्लेदार ग्रह कहा जाता है शनि को, ठीक है, शनि के चारों ओर छल्ले बने हुए हैं, गोल गोल रिंग्स बने हुए हैं, सेवन रिंग्स बने हुए हैं शनि के चारों ओर इस तरीके से, ठीक है, तो इसलिए छल्लेदार ग्रह के नाम से जाना जाता है शनि प्लेनेट। लाल ग्रह जाना जाता है मंगल, और मंगल को लाल ग्रह क्यों कहते हैं? क्योंकि मंगल पर ज्वालामुखी की जैसी लावा से रिलेटेड भी चीज़ें देखने को मिली हैं, ठीक है, और पूरे सौरमंडल का सबसे हाईएस्ट पिक जो है वो भी आपके मंगल ग्रह पर है, निक्स ओलंपिया उसका नाम है, चौबीस किलोमीटर हाइट है। और यहाँ पर हम बात करें मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शंस की बात करें तो भाई ए का थ्री, ए का थ्री देखो किसमें है, ए का थ्री सिर्फ आपके इसमें है, है ना, ए का थ्री, ए का थ्री, ए का थ्री, दो में है, यहाँ पे भी है। छल्लेदार ग्रह की बात करें शनि, और लाल ग्रह मंगल, लाल ग्रह भाई मंगल है, लाल ग्रह मंगल, और उसके बाद प्रातः सांध्य इवनिंग, तो यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, डी गलत हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, दो पूर्णिमाओं के बीच अंतराल होता है लगभग, यानी आपको बताना है जो दो पूर्णमासी आती है ना हर पंद्रह दिन में, आप सबको पता है आ, आ, हर पंद्रह दिन में पूर्णिमा और अमावस्या आती रहती है, तो दो पूर्णिमाओं के बीच का जो टाइम होता है वो कितना होता है। ये क्वेश्चन भी आपका यूपी Pgt लेवल का है, यूपी Pgt लेवल में पूछा गया था। तो लगभग भाई अगर हम बात करें छब्बीस पॉइंट पाँच, सत्ताईस पॉइंट पाँच, अट्ठाईस पॉइंट पाँच, उनतीस पॉइंट पाँच, यानी आ, महीने में आपके लगभग देख लो तीस या इकतीस दिन होते हैं। और मैंने बताया हर पंद्रह या चौदह दिन बाद, हर चौदह या पंद्रह दिन बाद पहले तो अमावस्या आएगी, फिर पूर्णिमा आएगी, फिर अमावस्या आएगी, फिर पूर्णिमा, तो ऐसे चलता रहता है। तो यहाँ पर देखो साढ़े छब्बीस दिन का तो कोई तुक ही नहीं बना, फिर ये तो ये बारह दिन पंद्रह दिन में यानी अमावस्या है तो उसके अगले आ, कितने छब्बीस यानी सिर्फ ग्यारह दिन बाद पूर्णिमा आ ही नहीं सकती, सिर्फ बारह दिन बाद नहीं आएगी, तेरह दिन बाद नहीं, तो मैंने बोला या तो चौदह दिन बाद या पंद्रह दिन बाद, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उनतीस पॉइंट पाँच दिन। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एटीन, हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत को प्रतिपादित किया गया। जो हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत था वो किसने दिया था भाई? तो जो हेलियोसेंट्रिक कंसेप्ट था ये सबको पता है कोपरनिकस महोदय के द्वारा दिया गया था। इंपॉर्टेंट थ्योरी है बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। जो हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत था कोपरनिकस ने दिया, इसमें आपका जो सिद्धांत टोलेमी ने भी एक सिद्धांत दिया था जिसका नाम था वो भूकेंद्रीय धारणा, भूकेंद्रीय धारणा। तो जो ये कोपरनिकस का सिद्धांत था इसने कहा कि नहीं भाई, पहले यही वाला कंसेप्ट चल रहा था टोलेमी महोदय का। टोलेमी कहता था कि भाई हमारी पृथ्वी सेंटर है और सभी प्लेनेट उसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, जो कि रॉन्ग कंसेप्ट था। काफ़ी सदियों तक ये चलता रहा। फिर उसके बाद कोपरनिकस आया, कोपरनिकस ने कहा नहीं ये गलत है, उसने हेलियोसेंट्रिक कंसेप्ट दिया और हेलियोसेंट्रिक कंसेप्ट यानी सूर्य केंद्रीय धारणा दी, जिसमें उसने बताया ऐसा नहीं है, सूर्य सेंटर पॉइंट है और सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है। तो सूर्य को सेंटर पॉइंट माना गया और सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, ये किसने कहा? कोपरनिकस महोदय ने कहा। बट इसके कथन को माना भी नहीं गया था, इसकी भी काफ़ी अवहेलना की गई थी उस टाइम तक, बट बाद में जब रिसर्च की गई तो चीज़ें सामने आई, तब इसको कहीं जाकर ठीक माना गया। जो टोलमी महोदय थे ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थी। जो टोलमी की बात करें अलेक्जेंड्रिया के निवासी थे और इसकी काफ़ी बुक्स थी। इसकी जो फेमस बुक है ना जो नेट लेवल पर पूछी जाती है वो है आलमागेस्ट। आलमागेस्ट बुक इसकी फेमस बुक है जो कि काफ़ी बार नेट में आई है। उसके बाद उसके अलावा भूगोल की रूपरेखा, एनालीमा, ज्योग्राफिया, ज्योग्राफिया बुक भी इसकी काफ़ी फेमस है टोलेमी की। ज्योग्राफिया बुक भी वही बहुत बार पूछी गई है नेट लेवल के एग्जाम में। ज्योग्राफिया, ज्योग्राफिक सिंटेकिसिस, तो इस तरीके की बुक्स थी टोलमी महोदय की। जो आ, आ, बच्चे नेट की तैयारी कर रहे हैं ना तो वो सारी की सारी बुक्स रीडिंग जरूर कर लेना, क्योंकि नेट में दस क्वेश्चंस के लगभग बन जाते हैं बुक्स से।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 19, निम्न कथनों की जांच कीजिए और नीचे दिए गए कोड का इस्तेमाल करके सही उत्तर का चयन कीजिए। ओके भाई, सफ़ेद डवास बहुत छोटे सितारे होते हैं। जो सफ़ेद डवास होते हैं वो बहुत छोटे सितारे होते हैं। हाँ, ये कथन तो बिल्कुल ठीक है। जो छोटे छोटे सितारे होते हैं उनको हम सफ़ेद डवास के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट, सफ़ेद डवास का जो घनत्व होता है किसी भी ज्ञात स्थलीय पदार्थ से अधिक होता है, ये बिल्कुल ठीक है। ये यानी घनत्व यानी वेट इनमें बहुत ज़्यादा होता है, किसी भी स्थलीय पदार्थ से इनमें बहुत ही ज़्यादा अधिक घनत्व होता है, ये भी ठीक है। उनका घनत्व पानी के 10 लाख गुना हो सकता है, ये कथन भी ठीक है। जो सफ़ेद डवास होते हैं सॉलिड होते हैं और उनका उनमें जो भारीपन, उनका जो घनत्व होता है वो पानी से भी 10 लाख गुना अधिक हो सकता है। डवास एक चम्मच पदार्थ का भाग 10 क्रिस्टल हो सकता है, बिल्कुल करेक्ट। डवास के जो एक चम्मच पदार्थ का जो भाग होता है ना वो 10 क्विंटल तक हो सकता है। 10 क्विंटल यानी एक क्विंटल में आपका 100 किलो, एक क्विंटल में 100 किलो, तो 10 क्विंटल में देख लो कितना हो गया, 10 एक हज़ार किलो, समझ में आ गया। तो ड्वार्स के एक चम्मच पदार्थ का जो भाग होता है ना वो 1000 किलो तक का भी हो सकता है, बिल्कुल करेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर 1 2 3 4 बिल्कुल सही है। सफ़ेद ड्वार्स एक छोटा सा टॉपिक था जो कि यहाँ इस क्वेश्चन में आपका कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 20 और आज की इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। इसी वीडियो के अगला पार्ट भी मैं आपको कराऊंगी जिसमें हम आगे के क्वेश्चंस फुल डिस्कस करेंगे, ठीक है। उससे पहले मुझे बता देना वीडियो कैसी लगी और लाइक शेयर कर दिया करो गाइस, ताकि हमारा चैनल भी थोड़ा बहुत ग्रो कर सके। निम्न ग्रहों में से किस पर सबसे छोटा दिन होता है? तो पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र। तो इस क्वेश्चन का जवाब आप मुझे खुद दोगे और इसका जो आंसर है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, इसी वीडियो के सेकंड पार्ट में, ठीक है। तो इसका आंसर हमें मैं आपको तब दूंगी, इससे पहले आप मुझे कमेंट बॉक्स में इस सब इन इस क्वेश्चन का आंसर का जवाब दोगे। तो कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर देना और न्यू हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लेना। और एक और बात भाई, अचीवर्स एकेडमी ऐप पर आपका Pgt और नेट लेवल और आपके RPSC RPSC लेवल की अगर हम बात करें तो ज्योग्राफी का पेड कोर्स अवेलेबल है, तो वहाँ से जाकर आप पेड कोर्स ले सकते हो ताकि आपकी अच्छी तैयारी हो जाए एग्जाम से पहले। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।